प्रेस्ट बेल आइकन फॉम यूट्यूब एप और नेवर मिस एनी अपडेट फॉम एमजी इन्फरतेन्मेंट किर्दार में तीन खूबसूरत चेहरे देखने को मिले यानि कि तीन अभी नेट्रियों ने डॉक्टर रिदीमा के किर्दार को बेदी खूबसूरती से छोटे पर उतारा था तो दोस्तों आज के इस वीडियों पर हम बात करेंगे इन तीन होई अभी नेट्रियों की जोगिंग करते हुए जहां जोगिंग करने के बाद डॉक्टर रिदीमा एक बास्केटबॉल कोर्ट में जाकर रेस्ट करने लगती है जहां अचानक से एक बास्केटबॉल रिदीमा की बैक में आकर लगती है जिस वज़ए से रिदीमा गुस्से से पीछे देखती है जहा गुस्से और क्यूटनेस के स्पेसल कॉंबिनेशन के साथ उनकी प्यारी सी फर्स्ट एंट्री देखने को मिली वैल उहाना शिवानन ने रिधीमा की पहली जलक में ओडियंस के दिलों को बखु भी जीत लिया था आप बात करेंगे सो की सेकंड रिधीमा और सुकीर्ती कानपाल की जिनकी फर्स्ट एंट्री काफी सिच्वेशनल स्टाइल में हुई थी जा उनके हातों में से एक फाइल फिसलती है और इसमें रख्योवे पेपर्स इधा उधा उढ़ने लगते है जीने समेटते हुए रिधीमा का स्माइल से भरा हुवा हाफ पेज दिखाया गया था जा संजीमनी का डोर ओपन करते हुए चेहरे में खुबसुरत इसमाइल के साथ सैकंड रिधीमा को हॉस्पिटल के तरफ आते हुए फर्स टाइम दिखाया गया था जहां वाइट सलवार सूट में सुकीरती बहदी खुबसुरत और प्यारी नजर आई थी तो दोस्तों फाइनली बात करेंगे सो की थर्ड रिधीमा उर्फ जैनिफर विंगेट की जिनकी फर्स एंट्री एकदम फिल्मी स्टाइल में हुवी थी जहां प्यार में डूबी हुवी रिधीमा खुसी से जूमते हुवे गाते हुवे दिखाई गई थी जहां देखते हैं सनफ्लावर से अपने चेहरे को टच करती हुवी सरमाते हुवी रिधीमा के हाफ पेस को जहां उनके entry scene में ही अर्मान और रिधीमा के बीच romantic song दिखाया गया था जहां अर्मान डॉक्टर रिधीमा के चेहरे से slowly slowly डुबट्टा हटाता है और हमें देखने को मिलती है जैनिफर की बेहदी खुबसूरत entry जहां ब्लू सरवाज सूट में जैनिफर की पहली जलक काफे दिल जीत लेने वाली थी तो दोस्तों ये थे दिल मिल गए सीरियल से तीनों डॉक्टर रिधीमा के fabulous first entry looks तो इस वीडियो के comment section में हमें जरूर बताए कि किस अभी नेत्री का डॉक्टर रिधीमा के किदार में first entry सबसे खूपतत और impressive रही थी इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में अगर आपके वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूले और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तब तक के लिए धन्यवाद